प्राश में देखें के देखें प्रास 11 मैथ में जहाना तक आपने पढ़ा था उसते थोना सा आगया देखेंगे सबसेट सुपर सेट इसके सब के वारे वी पढ़ा था अब हम लोग देते युनिवर्सल सेट क्या हुआ युनिवर्सल सेट जैसे माल वहुत से छोटे-छोटे सेट हैं या अगर एसे ब्रह्माट वसके अंदर बहुत से प्लैनेट छोटे-फ्लैनेट किसके अंदर हैुनिवर्सके अंदर तो इसी तरह से उनिवर्सल सेट होता है है ऐसा सेट जो सभी छोटी छोटी सेट की वैल्यों को या एलेमेंट को कंटेन करता हो उसे हम गोलेगे युनिवर्सल सेट यानि जो सभी छोटी छोटी समुझचर की वैल्यों को या अवेव को अपने अंदर रखता हो उसे हम कहेंगे युनिवर्सल सेट या सार्वात्रिक स समुच्च है तैसे माहिए जिए आपके पास एक सर्थ है ए ए बराबर एक तीन पाच साथ नौफ एक सर्थ है आपके पास बी दो चार छे आर दस एक सर्थ है आपके पास सी एक दो तीन चार यह तीन सेट है और एक सेट आपको के दिया है यूँ इसमें है वर्ण टू त्री फोर फाइव सेज सेवन एट नाइन तैं अब देखें सेट ए में जो वैरूज है वो इसमें है एक तीन पास साथ नौफ सेट वी में जो वैरू है वो भी यूँ में है दो चार छे आर दस सेट सी में जो वीज में पास में है एक दो तीन चार तो यह क्या हुआ कि इस सारे यहाँ जोन वीड करना चाहे है, तो इनकाम वीड डियग्राम देखे करें एक मैथमेटिशनीन देखें जोन वीड और वीड वीड में इसको डियाग्राम की फोर्म में रिप्रेजेंट कर दिया था था तो उन्हें मोँते हैं वीड डियाग्राम या बेन आरे बेन आरे को एक विवर्शा होता है यानी सारत्रिक समुझ्च वो रिप्रेजेंट किया जाता है रिक्तेंगुलर वॉक्स है आयतार मार वॉक्स आपने बना दिया इसका मतलब क्या हो गया यह इक स्तारवत्रिक समुच्छ है हो गया और इसके किनारी प्लेकरती यू यूनिवर्सल सेट और नॉर्मल तो सेट होता है समुच्छ इसको हम दो अमकु दो इक सर्क से रिप्रेजेंट करते है याहे इस इस बिन नमा रापके रिप्रेजेंट करते है मानको एक सेट यह है यह हो घगा जो समाना जो आक्को एक उसकोल को ≥25 तो आप धारम्त इसके अधर लिख़े ≥25 अंदर we zh q a चोटा सा इक्जांपऽ डिखे इसको रिप्रेजेंट करनेगा रसमान लिए आपने युनिवर्सल सेट देया गया है एक दो ती चार पाच छे एक सेट ए दे रखता है एक ती पाच एक सेट भी दे रखता है दो चार Czech अग इसको बें डडाइडम रिप्रजेट करना दे एक आप वंवर्सल सेट आवे इसमें को सेट A है सारी भी जैलोर इसमें होंबी चाहिए उलवर्सलिवे सेट एं ने अन्दर एक तीर पांच आणा इसंदर एक सेट हम नहीं मणा दिया ए इसको लिख दिया A, 3, 5 दूसरा B सेट है इसमें 2, 4, 6 यानि A की कोई भी पहलो B में नहीं है तो A से ना टच होते हुए हम दूसरा सक्री बनाएगे तो A की कोई भी पहलो B में नहीं है इसमें B क्या होगा? सेपरेट होगा, सबसे अलार होगा तो इसमें लिखनेंगे 2, 4, 6 आप दिकों उनिवर्सल लिखाल करें 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो A, 2, 3, 4, 5, 6 ये इस बड़े राचा कार्टिटे के अंतर है मतलब उनिवर्सल की पहलो लिख दी A, 3, 5 को एक सर्किल में कर दिया यानि ये क्या हो गया? A हो गया 2, 4, 6 को एक सर्किल में कर दिया ये क्या हो गया? B हो गया ठीक है? इस तरह से ब्रिन डाइग्राम से अब लोग रिप्रेजेंट करते हैं हमारे सेट को ब्रिन डाइग्राम से ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है अब कर देखें यो निया हो पूसे दो समुच्चे का स्थाना दो समुच्चे का संग जाओ था ये कहैं? union जाओ था जैसे पहा इसे आतमा दिया है से ए 1,2,3,4 1,6 आपको दिया B Union होता है Union को रिपरिज़नर करते हैas यह इसका symbol होगा यह होगा . A आपको दिया 1,2,3,4 B आपको दियर रखता है 3,4,5 झीक है आपको लिखना A union B यानि दो सेट का यूनियल, बहुत आसाल है पिछो, बहुत ध्यान से देखके जाओ, ए यूनियल बी में सबसे पहले एक सारे एलेमेंट लिख लो, ए, दो, ती, चार, ठीक है, उसके बाद बी के एलेमेंट लिखने से पहले ये देखो, कि कौन कौन से common है, आप देखो, ती, यहां भी है, यहां भी है, चार, यहां भी है, यहां भी है, लेकिन जो चीजे डबल होनी, वो इहीं बाद लिखी जाए, आपके को 3-4 यहां दिये, 3-4 यहां दिये और इसको लिख लिख लिया है तो B के वो element लिखे जाएगे जो A में ना हो ठीक है? आप दिखें तीन-4 ऐडों से लिख लिख लिया था इसको नहीं लिखेंगे बचा 5 यहां पे, 5 लिख दू यह आपर क्या हो जाएगा? A हो यहां, B हो जाएगा क्लियर हो जाएगा आपको? एक एक्जामपल हो लिखते हैं पठा-पठा आपको के ट्राइट अब से लिखेंगे गॉपी के लिखेंगे बैठेगे A, B, C, D, याप B B, C, D, E, F, G ठीक है? हमको इतना क्या है? A, B, आपको ट्राइट रटे रिए पंड़ाबाट पठी में अपने A, B, इपल टू क्या होगा? A का एलिमेंट जो दोनों में होगा, वो एक बार लिखा जाए C यहां हो यह, C यहां हो यह D यहां, D यहां है F यहां, A यहां है इन तीनों को एक बार लिखें के बाकी दो बच्चे ने उनको भी उतार लेना है यह आपको गया A, B, C, D, P, E, F, G क्लिर हो गया? जो जीजे दोनों में होगी उन्हें एक बार लिखना है बाकी की जो बच्चे ने उनको भी साथ में उतार लेना है यह आपको क्या होता है? A, Union, B क्यानि दो का Union क्या होगा? अब जैसे मालो इसको बेंट आइग्रा पर रिप्रजंट करना है तो मैं बेंट आइग्रा में रिप्रजंट करते रहा हूँ A में A, B, C, D, F है एक हमें Area Set को में मता हैं आपको साथ से रिप्रजंट करते हैं A, B, C, D, F B में C, D, E, F, G है आपको C, D, F common है C, D, F common है तो जो B वाला रहने का उसमें C, D, F ऐसे common करने का ठीक है? यह आपका A, यह B होगा अब C, D, F आपका common है मतलब B के रहतार आज पाए C, D, F तो बाकि जो बच्चा वह को पाहली देते हैं कौन बच्चा? E, और G यह आपका क्या होगा? A, Union, B अब आपसे पुछा जाया A, Union, B कोई तो बागोगा? तो पूरा का पूरा क्या है? आपका A, Union, B है यह पूरा का पूरा A, Union, B बनेगा थेके बच्चों क्लियर हो जया आप आप लोग अपकर सकते हैं इसके पर स्टेश्चन यूनियर आराम से फाइंड कर सकते हैं अब हम लोग देतें इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन और तुसेट अपकर सकते हैं इंटरसेक्शन और तूचेट जो समुच्चेट का सर्मिस्ट सर्मिस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं उल्टा यू उल्टा यूपर आके यूपर रिप्रेजेंट किया जाएगा देखे आणों एप सेट आपको देरखा A 1,2,3,4,A शेट देरखा B 3,4,5,6 आपको निकालना A इंटरसेक्शन B निकालने के लिए आपको क्या करें लेएं इंटरसेक्शन का मतला होता है जो दोनों में कॉमन होगा वही इंटरसेक्शन दिखा जाएगा बाकी के छोड़ दिया जाएगा वह आपको पहलाएगा सब्सक्राइगा या इंटरसेक्शन का लाएगा वेड़िटाइग्राम प्लोकित के इसका यह आपको सेट A है जिसमें वैलूर 1,2,3,4 अब 3,4 दिखें इसमें common है पांचे नहीं है यानि जो B वारा सेट होगा वो 3,4 को गवर करता होगा अब बच्चा पांचे या पांचे लिखती तो यह B होगा अब आपसे बुचा का इंटरसेक्शन वारा हिस्सा कॉमसा है तो जो common होता है को होता है यह common हिस्सा है इसी common होत बोलेगे intersection तो यह वारा हिस्सा पांचे कराएगा A intersection B कराएगा ठीक है अब देते है difference of two sets फिर रा हिस्सा है अजय तो हुआ जो हुआ जो जो पाँ फुआ टुआ समुच्चे का अंतर समुच्चे का अंतर जैसे मालनों दूट सेट आपको दे रहे हैं A and B A and B यह क्या है सेट आपको डिफ्रेस करना है वक्तर A माइनस दीन करना है तो A माइनस B में आपको दे लिना है A के वो एलिमेंट लिखने है जो B में ना हो The element of A which not present in B A के वे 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 आपको दे लिखने है A के वे आपको दे लिखने है जो B में ना हो आंसर में आपके रखा है एक एक वो एनिमेट लिखने है जो बी में नाफ़ आपके दी बराबर दे रखा है दो दी चार पाँच्छे और बी बराबर दे रखा है बाट छे साथ लिखना आपको क्या है ए माइनस दी तो दी में एक टी में एक डी में एक वो एनिमेट यानि जो पहले रिखा होता आई इसके इलिमेट के निखेंगे और उस इलिमेट के लिखेंगे जो बी में ना आप जैसे 2 देखिए A में है लेकिन B में नहीं है इसको लिख लेगे 3 देखिए है लेकिन B में नहीं है इसको लिख लेगे 4 देखिए है लेकिन B में नहीं है इसको लिख लो 5 है लेकिन B में है इसको नहीं है 6 है B में है नहीं है और लिखना किसका element है? यवículos ये का लिखना है, बी का नहीं लिखना है वस्य बी के दो बच्वे हों उसे हमको कोई मतलब नहीं है यवLP कसे है? ये के उन element से मतलब है, जो बी में नहीं है तो ये आपका answer होजाएर अज東訴 Art आगे कि अगर हम B-A करते हैं तब क्या होगा B-A The element of B जो पहले लिखा होता है उसी के element को लिख रहे हैं Is not present in A B का वो element जो A में नहीं होगा Go B-A की Uzum B के वे element जो A में ना होगा अग्रे की GU impression invaluable पर हैतो जो A में नहीं होगा A मैं आहीए 6 When A 7 When A 8 When A B मैं है A मैं नहीं है प्रेट लिए और एक जो बच्चे हैं उसे कोई मतलब नहीं यानि आपको लिखने किसका है जो पहले लिखा होगा उसी के इलिमेंट को लिखना है और ऐसे इलिमेंट लिखना है जो ना हो यानि दूसरे वाले में ना प्रेजर्ट पोर्नी को लिखना है तो इसे आपके पोलते हैं B-A A-B जो समुझ्चर का अनुकर देफ्रेंस ओफू स्ट्रेक्स अब एच्छे देखिए कॉंप्लिमेंट और से पूरा समुझ्चर सेट का कॉंप्लिमेंट का होता है उसको डैस के रिप्रेजन करते हैं जैसे कुंप्लिमेंट मुझा है एडस के लिए और एडस वरादर होता है यू क्या है आपका यूनिवर्सल सेट यानि यूनिवर्सल सेट मेंसे अगर किसी सेट को माइनस करते हो तो जो बस्ता है वह सेट का पूरा होगा या कॉंप्लिमेंट होगा या जो किसे मालें कि यूनिवर्सल सेट है आपका यूपराब है 1 2 3 4 5 6 7 8 सेट आपका एड़े रखता है एडिशाओ अ ये आपको क्या है आपको एक का कॉंप्लिमेंट निखना है तो एडस एक युनिवर्सल में से एक को माइस कर दो युनिवर्सल में से एक को माइस करें जो पहले लिखा होता है उसी का एलिमेंट हमको लिखना है और ऐसा एलिमेंट लिखना है तो दूसरे वाले में नाम हो ठीक है एक है तीन है तो नहीं है दो लिखियों कि चार हम यह हें पांच हम यह हम यह चे नहीं हैं यह जो बच छो सब्सक्राइब के सिए अब जो समय नहीं आ रहे हैं वो कमिट भॉक्स में आप बोच सकते हैं ठीक है या आप वाटसप ग्रूप जो आपका चल रहा है ग्रूप में मैसेज करके पूछ सकते हैं उसको पूछेगा और एक्सरसाइज की कुछ कुछ जो है हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में इसको बताएंगे ठीक है थैंक यू